बाज़पाने शुक्रवार 6 सितंबर को जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाओ के लिए पार्टी का घोष्णा पत्र जारी किया गरह मंत्री अमिश्या ने कहा कि कालेट छात्रों को हर साल 3,000 रुपे याता यात भत्ता दिया जाएगा दसवी क्लास में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को टैबलेट और लेपटॉप मेलेगा उन्होंने कहा पांच लाक रोजगार दिये जाएगे उजोला योजना के लाभारती को हर साल दो फ्री एलपीजी सिलेंडर दिया जाएगा अडल आवास योजना के जरिये भूमी हिन लोगों को पांच मरला एक बिगा जमीन मुफ्त दी जाएगी जम्मु कश्मीर में विदान सभा की 90 सीटे हैं जिन में से 47 घाटी में और 43 जम्मु संभाग में हैं प्रदेश में 18 सितंबर 25 सितंबर और 1 अक्टूबर को तीन फेज में चुनाव होने हैं नदीजे 8 अक्टूबर को आएंगे गरह मंत्री अमिश्या ने कहा जम्मु कश्मीर भारत का है था और रहेगा दस साल में राज्य का विकास हुआ है और हो रहा है आज धारा 370 और 35 ए बीते दोर की बात बन गई है अब ये हमारे सविधान का हिस्सा नहीं है ये सब पीएम नरिंद मुदी के ताकतवर फैसले से हुआ धारास 370 इध्यास बन गई है हम इसे कभी आने नहीं देंगे इसी के साथ मैंने रहे है एश्या इस इंडिया के साथ हैंने बाद मुदी के साथ मुदी के साथ है मुदी के साथ मुदी के साथ मुदी के साथ है